एक था गौरी मुंदिल खंड की पाठा के एक ऐसे खुंखाद डकैट की कहानी बताएंगे जो 20 साल से ददुआ ठोकिया और बबली कूल की बाद एक छत्र बिहड में राज कर रहा था पुलिस के लिए सिरदर्द बना हुआ था नाम था डकैट गौरी यादो साले पांच लाग का इनामी गौरी यादो 30 अक्टूबर 2020 को यूपी एस्ट्रियफ के साथ हुई मुढभीड में धेर हो गया लेकिन गौरी यादो कैसे खुंखार बना एक गरीब परिवार का लड़का खिर कैसे जरायम की दुनिया का सरदार बन गया क्यों पाठा के जंगल हमारे साथ डकैत गौरी यादो की कहाने उत्तरपदेश का चित्रकूट जिला एक ऐसा जिला जिसकी धर्ती पर वक्त वक्त पर खुंखार डकैतों के नाम सामने आते रहे हैं पाठा के जंगलों में कभी ददवा कभी ठोकिया तो कभी बबली कॉल और फिर एक नाम सामने आया गौरी आदो लेकिन क्या आप जानते हैं कि गौरी आदो डकैत कैसे बना अक्सर देखा गया कि दस्यू बनने की कहानी के पीछे कुछ ना कुछ कहानी होती है पुरानी रंजश, अपमान का बद्ला लेकिन गौरी आदों के साथ ऐसा बिलकुल नहीं था देखिया जिसका था डकैत गौरी आदो ना खुंखार गौरी आदो की खौफना कहानी दद्दू के फर्मान का मतलब भी हड का कानून पिर चाहे जो भी आजाए कहते हैं कि पाठा के जंगलों में डकैतों का गंतंत्र चलता है कहा तो ये भी जाता है कि पाठा और चंबल के बिहड कभी सुकून की सांस नहीं ले सकते हैं ददूआ की ठोकिया तक बल खडिया से रागिया तक और बबली कौल से गौरी आदो तक एक के बाद देख कोख्यातों का दंश पाठा के जंगल जेलते रहे चंबल और पाठा के घने जंगल डखैतों का सबसे पसंदीदा और सुरक्षित ठेकाना बने रहे सालू तक खुंखाट डखैतों का इन जंगलों में एक छत्र राज चलता रहा उत्तर प्रदेश से मत्यप्रदेश और राजस्थान की सीमा तक फैले इन जंगलों में खुंखाट डखैत अपने गैंग के साथ दशकों तक देशत का ध्याय लिखते रहे कुछ डखैतों कुछ सत्ता कसा रक्षण भी मिलता रहा तो कुछ गैंग का वक्त वक्त पर सफाया किया जाता रहा और जो बचे उन्हें यूपी की योगी सरकार ने या तो मुटभेड में मार गिराया या फिर वो जेल में है लेकिन आज हम आपको बता रहे हैं एक ऐसरे डखैत की कहानी जो दूसरे डाकों से अलग है डखैत गौरी आदो जी हाँ कभी पत्ते अगर जंगल में हिला करते थे तो दस्यू समराट ददुआ के कहने पर हिला करते थे ऐसा कहा जाता था दस्यू समराट ददुआ ने चित्रकूट के जंगलों में लगभग तीन दसक तक राज किया उसके खौफ और आतंक की कहानी इस छेत्रे के भुकास की तस्बीर देखकर बया होती है इसके बाद दस्यू ठोकिया, दस्यू बलखडिया, दबबली कोल, लौलेस कोल, रागिया तमाम धकैतों ने इस धर्ती पर राज किया और इनके खौफ और आतंक की कई तस्बीरें देखने को मिली एकिन इसके बाद एक ऐसे सक्स ने इस धर्ती पर कदम रखा जिसका नाम था दस्यू गौरियादो जी हाँ, गौरियादो पाठा के जंगलों का आखरी सरदार जिसके एनकाउंटर के बाद ये कहा जाता है कि अब चित्रकूट के जंगलों में यूपी एश्टी अप डाकूओं का सफाया कर चुकी है ददुवा ठोकिया, बबली कोल के बाद गौरियादो देहशत का वो नाम जिसके जरायम की दुनिया में कदम रखने की कहाने बेहद रूमान चक है गौरियादो, साड़े पाच लाग का इनामी था, पुलिस को गौरि की तलाश काफी वक्त से थी लेकिन चालाग किस्म का ये डखैद, पुलिस को कई बार चकमा दे कर भागने में सफल रहा लेकिन इस बार वो नहीं बर सका 30 अक्टूबर 2020 का वो दिन डखैद गौरियादो के जिन्दगी का आखरी दिन साबित हुआ गौरियादो जिसके उपर एक लाख का इनाम था लेकिन इसके लगातार जो कारना में थे वो बढ़ते चले गए और यूपी पुलिस को घुटने टेकने पर इसने मजबूर कर दिया मुकदमा इतने तेजी से बढ़ते गए कि दरोगा तक को इसने अपने गाउं में जब दबिश डालने दरोगा आया दिल्ली से दरोगा की टीम आई दरोगा को मार कर उसकी रिवालवर लोट ली और इसके बाद इस डखैद का आतंग बढ़ता चला के कई सालों से HDF को इस दिन का इंतजार था पाठा की जंगल में अकीली बचे डखैद गोरियादों का खात्मा करने के लिए HDF के ADG और तीस तर्रार IPS अधिकारी अभिदाव यश ने खुद मोर्चा समाल लिया इंपुट के मुताबिक गोरी गैंग पहिल पुर्वा थाना इलाके के मांडो बांध के पास था लिहाजा खुद अभिदाव यश ने यहाँ पर जाल विशा दिया और फिर गोरी यादों को घेर लिया गया इस डगैत के उपर इसके बाद STF और यूपी पुलिस ने लगातार अभियान चलाए लेकिन कोई सफलता प्राप्ट नहीं हुई और कुछ महीने पूर्व इस डगैत पर पांच लाख का इनाम घोसित किया गया मध्यप्रदेश ने भी पचास अजार का इनाम यानिकि कुल मिलाकर पांच लाख पचास अजार का उत्तरप्रदेश का सबसे बड़ा इनामी डगैत तस्यूग गोरी यादों जिसे सनिवार सुबा UPSTF की टीम ने मुटभेड में मार गिरा है UPSTF ने एडिजियां विदावियस ने बताये कि सूचना मिली थी कि इनामी डगैत गोरी यादों अपने साथियों के साथ अपने पुराने अड़े पर है और उसे खादली सामागरी देने के लिए उसके सक्रिय सदसे पहुँच रहे है तभी HDF पुलिस ने इनामी डगैत को रात के अंधिरे में मांडोबाद के पास जंगल में घेर लिया डगैत को समरपन करने के लिए HDF ने कहा तो उसने पुलिस पर फायर कर लिया जिसके बाद जवावी फाइरिंग में इनामी टकैर कौर याद और ठीर हो गया और उसके बागी साथ ही मौकी से फरार हो गया इसके पास मौजूद थी और इसका अच्छा फायर पाउर था आज एक लंबी मुढवेड के बाद और भी साथी से सर इनके हाँ ये जहां आप देख रहे हैं जहां मुढवेड का स्थान है यहां ये गैंग एक आग यला करके और उसके आज पास बैठा हुआ था जब एस्टी एफ टीम ने मुविम्मेंट किया तो उन्हें साफ आग की रोशनी में दिखाई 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 द चैलेंज करने के बाद जो गन बैटल हुआ उसमें ये गैंग लीडर मारा है हरे जंगलों की बीच एक पीड की पास पड़िये लाश गोरी यादों की है डगैद गोरी यादों के खातमे के साथ ही पाठा की जंगलों से डगैदों के आखरी अध्याय का खातमा हो गया गौरी के टकैज बनने की कहानी अभी बाकी है चित्रकूर्ट से अनुझ हनुमंत के साथ क्राइम डैस हिंदी खबर गौरी आदो धेर हो गया गौरी को घिर पाना पुलिस के लिए इतना आसान नहीं था लेकिन जंगल में सर्दी की वज़े से गौरी का गैंग आग के आसपास बैठा था लेहाजा आग ने हटी अफ का काम बहुत आसान कर दिया इस पूरे ऑपरेशन की दोरान कई राउंड गूलियां चली जिसके बाद गौरी के साथ जो बदमाश थे वो भाग खड़े हुए लेकिन गौरी नहीं बर सका गौरी का गैंग काफी कमजूर हो चुका था गौरी की गैंग में कुछी बदमाश बचे थे देखिया आब बुंदेल खंड के जंगलों में सर्दी बढ़ने लगी है और इजी का इंतजार था यूपी एस्टी अफ को क्योंकि बारिश के दिनों में घने जंगलों की बीच डखेतों का पहुच पाना एस्टी अफ के लिए बेहत मुश्किल था लेहाजा एस्टी अफ ने गौरी के खात्मा का प्लान तो बहुत पहले बना लिया था लेकिन उसे अंजाम देने का प्लान बारिश के बाद का था बारिश के दन खत्म होते ही वो दिन आ गया जब गौरी माडो के इस जंगल में शनिवार को गैंग के साथ आग के सहरे बैठा था अमिताब यश एस्टी अफ का नेत्र तो कर रहे थे लेहाजा आग को देखते ही एस्टी अपने उप्रेशन को अंजाम देना शुरू कर दिया तो डकैत गौरी ने भी ताबरतूर गुरियां बरसाना शुरू कर दी तो गौरा उप्रेशन कैसे इंजाम दिया गया क्योंकि आपका नाम आते ही ये तो इसपस्ट हो जाता है कि बहुत ही पेचीदा रहा होगा उप्रेशन और जैसे डकैतों को मारा जाता है तो ये कैसे पूरी घटना कैसे अंजाम दिया इस गैंक के पीछे स्टीएफ काफी समय से लगी हुई थी लोकल पुलिस का भी कौपरेशन प्राप्त हो रहा था और स्पेसिफिक सूचना लगातार स्टीएफ इकठा कर रही थी इस गैंक के साथ पूर में भी मुटभेड टीम ने मुव किया ये जानकारी प्राप्त हुई थी कि ये अपने पुराने अड़े पर मौजूद है और इसके लिए शाम को भोजन आदी इस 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 इलाके में गया है इस सूचना पर स्टीएफ ने इस छेतर में मुववमिंट किया ये गैंग अपने साथ अच्छे असल होती है इसके अलावा 12 बोर की बंदूक कंट्री मेड पिस्टल जो इसके पास से बरामद हुई है ये भी इसके पास मौजूद थी और इसका अच्छा फायर पाउर गौरी का गैंग कमजूर हो चुका था कुछ बदमाश गौरी के गैंग में बचे थे लहाजा गौरी अके दूआ इसके बाद तमाम डगयत लगातार खात्मा होता रहा अब ये जो आखरी डगयत कहा जा सकता है ये माना जाए कि अब चित्रकूर्ट डगयत मुक्त हो गया है इसके पहले भी जब ददूआ ठोकिया उमर के वाट और कई अन डगयतों का सफाया हुआ था तो एक समय ऐसा था जब पूरी तरह से धरती डगयतों से मुक्त हो गई थी इसके बाद फिर लगातार ऑपरेशन्स चलाने की आवशकता होती है ताकि कोई नए गैंग्स ना पनपे अगर हम इस प्रकार का ऑपरेशन्स चला चलाते रहेंगे और कोई भी नया ग्रूप को एमर्ज नह बंदूग, दो कंट्री मेट पिस्टल और एक 312 बोर की पिस्टल सहीद कार्तूस बनामत हुए इनामी डगयत कोरी यादों पर यूपी और एमपी के लगबग 60 मुकर्ब में दर्ज थे गोरी दोनों राज्यों के लिए आतंक का परियाय बन चुका था एक सबसे बड़ा प्रशनिये है कि आखिर डगयत पनपते कैसे हैं एक प्रशनौर है कि डगयतों को कैसे हथियार सप्लाई होते हैं कैसे कार्तूसे मिलती हैं और कैसे इतने दिनों तक पुलिस की तमाम रणनीती फेल हो जाती हैं आईए दिखाते हैं गौरी आदव कैसा था और कैसे थे इसके उपर चलने वाले मुकद में चित्रकूट का एक हुंखार डगैद गौरी यूपी और एमपे पुलिस के लिए सिर्दर्द बन चुका था पिछले 20 साल से अपरात की दुनिया में धाग जमाई हुए था यूपी और एमपे पुलिस गौरी का खात्मा करने में असफल साबित हो रही थी लेकिन अब यूपी एश्टी अपने गौरी का खात्मा कर राहत की सास ले चित्रकूट से अनुझ हनुमन्त के साथ क्राइम डेस्क हिंदी खबर चित्रकूट के बहिल पुरुवा थाना के बिलहरी गाओं का रहने वाला गौरी खुंखा डकैट ये कैसे बना कैसे वो दस्यू सम्राट ददवा ठोकिया और बबली कॉल के संपर्ख में आया एक मुखवीर से खुंखा डकैट बनने की गौरी की कहानि दूसरे डकैटों से बिल्कूल अलग है क्या वाकई गौरी को पुलिस नहीं खुंखा डकैट बनाया अगर पुलिस गौरी से ददुआ और ठोकिया की मुखवीरी ना कराती तो शायद गौरी डकैत ना बनता लेकिन क्या है पूरी कहानी और गौरी की मा का क्या कुछ कहना इस पूरी रिपोर्ट में आप देखियें चित्रकूट की आसपास पाथा के जंगलों में सत्तर के दशक से डाकमों का राज रहा इन डकैतों का सफाय करना पूलिस के लिए चुनोती थी और पूलिस आसपास के गाउं के लोगों से मुखबिरी कराती थी इस समय हम डकैत गौरी आदों के गाव आ चुके हैं बड़ी बिलहरी में गाउं है और यहाँ पे घर है और गर यहाँ पे बना हुआ है जो टूटा आपको हिस्सा दिख रहा खंडर में यह बताया जारा है कि यह घर था जो हिस्से में मिला था और इसके पीछे जो गाउं में घर बना हुआ है भाईओं को घर और यहाँ अधाज जी भी उनकी है अच्छा कैसा था यह बच्पन में और अभी आप जानकारी मिली की जंगल चला गया कोई बात चीत होती थी बात चीती नहीं सब को जैसे अब तुम हुका त्यों कि अपना मुखबीर बना रहा था दरैसल को और यादो पहले पुलिस का मुखबीर हुआ करता था जो डखेतों की हर एक जानकारी पहुचाता था यही वज़ा रही कि वह पुलिस के हर एक चाल से वाकिब था जिसका फायदा उठा कर कई दश्कों से जरायम की दुनिया का बात्शाह बना रहा अब अपने बेटे को डखायद मानती हैं नहीं मानती को मैं अब दखायदा माना थो नहीं एक पैसा क्या कमाई खावाए श्याना कुछू पर लड़का तो पिराते हैं जिन्दा रहा तो मोई लाई करता तो जिन्दा हैं अब तो मैं कहती है कि पहले सब्सक्राइब एक मा का दर्द है उस बेटे के लिए जिसने जन्म लिया था उस बेटे के लिए नहीं चुट रकायद बन गया लिकिन एक बात और आप जो बता रही थी पुलिस वाली बात तो यह बात आपको पता कब लगी कि पुलिस ले जाती थी जंगल और इसके बात पुलिस नहीं है अब बात चीत हुई कि जंगल में जब उत्रा उसके बात बात चीत हुई कभी कहा नहीं कि चले आओ घर कुछ लोग यह भी कहते थे कि जब प्रधान बनी थी कि वह दर की वज़े से प्रधान बन गई क्या सब्सक्राइब यह एक मा का वह दर्द है जो बाह उस बेटे को जानती थी जब वह जंगल में नहीं उत्रा था लेकिन मा का एक आरोप यह भी है कि जानकारी उनको जो मिलती थी वह यह थी कि पुलिस ही ले जाती थी और पुलिस जो आज जो एक एक जो आरोप है, प्रश्न पैदा करता है यह फिलहाले तस्बीर देखी और गाऊवा वाले है, जो है वह बड़ी बिलहरी का गाऊव है और यह आता है बहिलपुर्वा थाना चेतर के अंतरगत मानिकुर में पाठा का इलाका जहां पर यह प्रश्ण बहुत बड़ा तस्दीक करने वाला है कि आखिर कौन से कारण थे कि गोरी आदों को जंगल में उतरना पड़ा कौन से कारण थे कि उसे जो यह आरोप उनकी माता यह फिलार वो बेटा जो कभी जंगल में नहीं था वैसे मा खिरमा होती है गोरी के सिर से पिता का साया बच्पन में ही उड़ गया था उम्र की आखरी पड़ाओ में बेटी की मौत की खबर पर आखों में आसू लेकर कैमरी पर गोरी की मा का दर्द छलक पड़ा वो बता रही थी एस्टियफ वोले जब चाहते उसे अपने साथ ले जाते और अब उन्हीं ने गोरी को मार दिया मा बताती है कि गोरी जब धाई साल का था पिता का दिहान थो गया फिर जब वो बश्पन की दहली स्पार्कर जबान हुआ तो एस्टियफ ने उसे मुखबीर बना दिया यहां तक हथियार चलाने की ट्रेनिंग भी गोरी को एस्टियफ ने दी पुलिस गोरी से डकैतों की मुखबीरी कराती थी उसी दोरान दकैतों की संपर्क में आ गया कहा जाता है हथियार चलाना भी गोरी को पुलिस ने सिखाया 1992 में ददुआ का बिहड में आतंक था ददुआ की संपर्क में आने के बाद गोरी को बिहड रास आ गया कहा जाता है कि 1992 में चित्रकूट के बहिल पुर्वा में तैनात एक इंस्पेक्टर ने उस समय सबसे खुंखा डकैत ददुआ की टोह लेने के लिए गोरी यादों को अपना मुखबीर बनाए था मुखबीर बनकर टैकैतों के संपर्क में आए गोरी यादों को अपराद और पिहड ऐसे रास आ गया कि वह खुदी डैकैत बन गया रिपोर्ट्स के मुताबिक पुलिस ने मुखबीरी के लिए जो हद कंडे अपना है जो सिखाये हधियार चलाने की ट्रेनिंग दी गोरी यादों उन्हे का इस्तेमाल अपने बचाओं में करने लगा एक समय ऐसा था बुंदेल खंड में जब चंबल का नाम आता था लेकिन इसी बीच दस्यू समराट ददुआ के मारे जाने के बाद तस्वीरें भयानक होती चली गई और लगभग तीन दसक तक दस्यू समराट ददुआ ने मुंदेल खंड के मिनी चंबल कह जाने वाले चित्रकूट के पाथा इलाके में अपनी धमक कायम कर दी 2007 में ददुआ के मारे जाने के बाद दस्यू समराट ठोकिया, रागिया, बभली कोल, लौलेस कोल तमाम डखेतों ने खौफ और आतंग की वो तस्बीर पेस की जिससे विकास कई गुना पीछे चला गया इसके बाद एक ऐसे डखेत ने श्चेतर में कदम रखा जिसके खौफ ने एक बार फिर सिस्टम को घुटने टेखने पर मजबूर कर दिया और उनाम था दस्यू गोरी यादो का 2001 में बिहड में कदम रखने वाला ये डखेत का सुद्रदुआ से लेकर कई अन्ने गैंगों के संपर्थ में रहा लेकिन सबसे बड़ा नाम तब सामने आया जब इसने दिल्ली से आई तीम जो दब इसकी कीम आई थी उस पे हमला कर दिया और दरोगा की हत्या कर विवालब पुलिया की गैंग में शामिल हुआ था इन दोनों ने पुलिस एंकाउंटर में मारे जाने के बाद 2008 में इसे जेल भीज दिया जहां से ये दो साल बाद रिहा होकर वापस आ गये वापस आने के बाद गौरियादों ने अपना गैंग बनाया फिर इसने दोबारा बारदात पुलिस ने पुलिस ने पकड़ा भी था एक इसके बाद जेल से छुटने के बाद इड़कैट और खतार राख होता चला गया और इसकी अगवाई में सूत्रों की जानकारी के अनुसार लगातार, रंगदारी और कई एसे मुपत में होते चले गए जिसने इस जेकैट को इ प्रधान बनाने से लेकर कई चुनाओं पर इसकी खास नजर हुआ कती थी और ये भी कहा जाता है कि इसको राप्त होने वाले हत्यार और अथ्याद धुनिक जो रिवालबर और कई ऐसे हत्यार पे जिनके उपर लगातार सवाल उपता रहा कि आफिर इस जखैट को ऐसे निवार सुभय यूपी एस्टीअप ने तमाम तज़्वीरों पर विराम लगाते हुए इस जखैट को मुड़ भेर में मार गिराया 2013 में दिल्ले पुलस पिलहरी काउं में दबीश देने गई थी गोरी आदों ने दिल्ले पुलस के दारोगा की गूली मार कर हत्या कर उसकी सरकारी रिवालवर लूटी और 2016 में बिलहरी गाओं की तीन ग्रामिडों को बिजली के खंबे में बांध कर उसने गूलियां चलाई थी तब उत्तर प्रदेश में तटकालीन डीजीपी जावीद एहमत ने गौरी आदो पर एक लाग के इनाम खोशित किये गौरी ने 2017 में कुल हुआ के जंगल में एक ही गाओं की तीन लोगों को जिन्दा जला दिया था गौरी आदों के खिलाब चित्रकूट और सीमा से सटे सतना मतिप्रदेश में 60 से अधिक मुकर्मे दर्जे थे गौरी ने अपने आतंग के बल पर 2016 में अपनी मा को गाओं का प्रधान भी बनाया टकैद गौरी आदों के परिजनों का कहना है कि पुलिस नहीं उसे अपने फाइदे के लिए टकैद बनाय था और अब पुलिस नहीं वरजी तरीके से उसे मार भी दिया अब सबसे बड़ी बात यह है कि चित्रपूर के विकास को लगातार इंकित कर रही योगी सरकार डकैदों के सफाय के बाद चित्रपूर का कैसे विकास करेगी एक बड़ा प्रस्टन है लेकिन लगातार सुसल मीडिया में योगी समर्थक लगातार कह रहे है कि अब डगैतों का सफाया हो गया है और चित्रपूर सही पंदेल खंड में पिकास की गंगा बहेगी वीडियो जर्नलिस्ट सचिन के साथ अनुझभनमत हिंदी खबर चित्रपूर वैसे एक दोर ऐसा था जब बिहड में डगैतों का बोल बाला रहा कुछ सियासी दल अपने फाइदे के लिए डगैतों का इस्तेमाल करते रहे लेकिन योपी मेर्स सियम योगी ने कमान समाली तफसे या तो कुख्या जिल में है या फिर मारे गया सियम योगी की अपराद पर जीरो टॉलरेंस की नीतिका ही तो ये नतीज़ा है कि गौरी यादो जैसा दुर्दान तपराधी यूपी एश्ट्रियप में धेर कर राहत की सांस ली उम्मीद है कि बिहड में शायद ही अपकोई ऐसा ददुआ ठोकिया बलखडिया बबली कोल और गौरी यादो बनने की कोशिस अब नहीं करेगा पाठा में देहशत का आखरी अध्याय खत्म किया जा चुका है हमारी खास पेशकस में इतना ही देख तरी हिंदी खबर नमस्कार